नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों जैसा कि डेली दैनिक रोजगार समाचार मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको मिलता है और इसमें हम सभी प्रकार की भर्तियों जैसे कि एलटी ग्रेड है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती है, TGT, PGT, assistant professor, UP TET, UP PSC, UP PCS, R A R O, UP triple S C, R R B, S S C सभी एग्जाम को कवर करते हैं। तो जो भी अपडेट होती है उसकी न्यूज़ आपको दी जाती है। आज के इस वीडियो में हम इन मुख्य बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों BEO की परीक्षा जो कि 22 मार्च को प्रस्तावित है, 5 लाख से अधिक अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं। तो इस पर भी कोरोना का साया मंडरा रहा है और छात्र इसको परीक्षा को कैंसिल करने की मांग कर रहे हैं। यूपीपीएससी के अध्यक्ष को भी पत्र लिखा है, अभ्यर्थियों ने राहत मांगी है। प्रमुख सचिव क्रमिक को भी पत्र लिखा है। और ये जो परीक्षा है इसमें 309 पदों की भर्ती होनी है। 22 मार्च को प्रारंभिक परीक्षा होनी है और 22 मार्च को जो परीक्षा होगी उसमें जो डिस्ट्रिक्ट अलॉट किया गया है, जो सेंटर दिया गया है छात्रों को, वो भी उनकी मन मर्जी का सेंटर नहीं दिया गया है। ऑप्शन में जो भरवाया गया था उसके अगल बगल के ज़िले दिए गए हैं। यहाँ तक कि महिला कैंडिडेट के भी सेंटर चेंज कर दिए गए हैं। सभी को ट्रेवल करना पड़ेगा परीक्षा केंद्र तक पहुँचने के लिए। उसके बाद परीक्षा देते समय भी काफ़ी भीड़ भाड़ में रहना पड़ेगा। कई ज़िलों के छात्र होंगे, तो इसलिए इस परीक्षा को रद्द करने की बात कही गई है। छात्र चाहते हैं कि उनको राहत मिले। दूसरी चीज़ ये है कि इस परीक्षा के लिए बहुत ही कम समय आयोग ने दिया है। नोटिफिकेशन के बाद बहुत तेज़ी से ये परीक्षा हो रही है, प्रारंभिक परीक्षा। हालांकि ये स्क्रीनिंग परीक्षा होती है, सिलेक्शन इससे नहीं होता है, लेकिन फिर भी प्रारंभिक परीक्षा क्लियर करने के बाद ही मुख्य परीक्षा में शामिल हुआ जा सकता है। तो अब देखते हैं दोस्तों क्या होता है। हालांकि बहुत ही कम छात्र ऐसे हैं जो चाहते हैं कि परीक्षा हो। मैंने एक सर्वे से आपको दिखाया था कि 75% चाहते हैं कि परीक्षा जो है कैंसिल हो जाए और 25% छात्र चाहते हैं कि परीक्षा हो। अगली न्यूज़ पे आते हैं। एसएससी की परीक्षा होनी है, बहुत ही बड़ी परीक्षा होती है। SSC CHSL की परीक्षा होती है, तो ये भी टियर 1 की परीक्षा है और इस परीक्षा में टेंथ पास लोगों के लिए परीक्षा होती है। टेंथ पास जो होते हैं वो परीक्षा देते हैं इसको।
तो इस परीक्षा में टेन प्लस टू वाले सभी स्टूडेंट जितने भी होते हैं, पूरे ऑल ओवर इंडिया में इस परीक्षा में बैठते हैं। और यूपी बिहार का जो केंद्र होता है, उसको मध्य क्षेत्र के अंतर्गत ये आता है। ये परीक्षा सत्रह मार्च से प्रस्तावित है। 103 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इकतालीस लाख देश भर में अभ्यर्थी इसके परीक्षा को देंगे और मध्य क्षेत्र से अकेले 11 लाख कैंडिडेट इसमें देंगे। इकतालीस लाख पूरे भारत के लोग इसमें परीक्षा को देना है और 11 लाख केवल यूपी और बिहार से इस परीक्षा में बैठेंगे। तो इस परीक्षा में बायोमेट्रिक पंच होता है। परीक्षा केंद्र पर जाते हैं तो बायोमेट्रिक आपको उंगली अपनी लगानी पड़ती है और संक्रमण जिस तरह से फैला हुआ है, वहाँ पर बायोमेट्रिक अटेंडेंस अपने आप में एक जोखिम है। जब कई स्टेट के छात्र इस परीक्षा को दे रहे हैं तो इसलिए इस परीक्षा को भी रद्द कराने की बात चल रही है कि तिथि इसकी आगे बढ़ाई जाए, इसकी मांग चल रही है। शिक्षा मित्रों और अनुदेशकों के लिए एक बड़ी खबर है, एक लाख साठ हज़ार शिक्षा मित्र और अनुदेशकों को PF की सुविधा मिलेगी। और यह PF की सुविधा उनको जो मिलने जा रही है, एक अप्रैल 2015 से मिलने जा रही है। एक अप्रैल 2015 से जो PF मिलेगा, अब इनको जो सैलरी मिलती है उसका टेन परसेंट PF में जाएगा और वो PF फंड इनका मैनेज किया जाएगा और दस परसेंट ये देंगे, दस परसेंट यूपी गवर्नमेंट देगी। तो अगर ये दस परसेंट का PF रूल लागू होता है तो दस परसेंट, अदरवाइज कहीं कहीं पे बारह परसेंट का PF रूल होता है तो वहाँ पे बारह परसेंट होगा। तो एक बड़ी जीत है शिक्षा मित्रों को और अनुदेशकों की, क्योंकि गवर्नमेंट बचती रही है इसमें PF में, क्योंकि उसको दस, उसको भी PF का शेयर देना पड़ता है दस परसेंट या बारह परसेंट जो भी है, तो वो अब शेयर देना पड़ेगा। दूसरा, शिक्षा मित्रों की और अनुदेशकों की भविष्य निधि जिसको बोलते हैं PF, तो उसमें कुछ पैसे इनके इकट्ठा होंगे जो इनके भविष्य के काम आएंगे। एडेड माध्यमिक कॉलेजों में 400 शिक्षकों की नियुक्ति बहुत जल्द होने जा रही है। प्रतीक्षा सूची से काउंसलिंग के बाद निदेशालय में प्रमाण पत्रों की जांच चल रही है इस समय। तो ये टीजीटी वाली भर्ती की बात की जा रही है। यहाँ पे 400 प्रशिक्षित स्नातक शिक्षकों की नियुक्ति जल्द होगी। 2013 भर्ती के रिक्त पदों पर चयन के लिए प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों की काउंसलिंग कराई जा चुकी है। अब उनके अभिलेखों की जांच चल रही है। यह पूरा होते ही चयनितों की सूची जिला विद्यालय निरीक्षक को भेज दी जाएगी। 6228 पदों की भर्ती शुरू हुई थी 2013 में, उसका परिणाम 2017 में जारी हुआ। इन अभ्यर्थी इन पदों को भरने की मांग करते रहे थे, लेकिन उनकी अनुसुनी हुई तो हाई कोर्ट पहुंचे और प्रतीक्षा सूची के रिक्त पद भरने के लिए याचिका दाखिल की।
तो अभी हाल ही में इसकी काउंसलिंग हुई है। काउंसलिंग के बारे में आपको बताया गया था कि 606 पद जो प्रतीक्षा सूची में खाली बच गए थे, उन्हीं पर यह भर्ती होनी थी, जिसमें से करीब 400 पद की भर्ती की गई है। यानी कि 400 करीब शिक्षक मिल गए हैं जिन्होंने अपनी काउंसलिंग पूरी करवा ली है। अब इनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के बाद इनको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो दोस्तों, ये थी आज की अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।